आज किसी भी चैनल पे कैंडल से रिलेटेड बात नहीं हो रही है, क्यों? रीज़न सभी लोगों को पता है जो लोग पहले से जुड़े हैं। कैंडल वैंडल कुछ होता ही नहीं है, ये तो केवल आपसे पैसा कमाने का छोटा सा नया तरीका है। जब मार्केट बढ़ता है तो कैंडल काम करने लगती है, गिरता है तो कैंडल वही कैंडल काम नहीं करती है। एक चीज़ याद रख लीजिए, कंपनियों के स्टडी पे ज़्यादा फोकस करिए। चार्ट केवल देखने के काम आता है, याद करने के नहीं। फंडामेंटल पढ़िए, कंपनियां क्या कर रही हैं। जो कंपनी आपकी गिर रही है उस कंपनी का धंधा सही चल रहा है ना, कहीं ऐसा तो नहीं ना कि कंपनी बंद हो गई। जियो का सिम यदि आप में एक्टिव है तो मान के चलिए कि जियो काम कर रहा है, रिलायंस काम कर रही है, जो भी हो शेयर जो जो आप लोग जिसे सुप्राजीत आप ले रहे हैं मे बी, तो उसे आप लोग देखिए कि उस कंपनी के इक्विपमेंट गाड़ियों में लग रहे हैं कि गाड़ियों से टाई अप खत्म हो गया है। यह समय निवेश करने का है, ट्रेडिंग करने का नहीं। बार बार इसीलिए समझाता हूँ, प्रॉफिट बुक करते चलिए। तो काफ़ी हमारे विद्वान सब्सक्राइबर और मेंबर ऐसे हैं कि प्रॉफिट बुकिंग नहीं सर, मैं तो लॉन्ग टर्म के लिए लिया हूँ, और आज उन-, उन्हीं लोगों के मैसेज आ रहा है सर अब क्या करें। तो उस दिन आप क्या, उस दिन आपने क्यों नहीं बुक किया? स्टॉप लॉस, ट्रेडिंग वाले शेयरों में स्टॉप लॉस बहुत जरूरी है, इस बात का हमेशा ख्याल रखें। जीवन पर्यंत दस रुपये कम मुनाफा कमाइए। अभी ये कोई गिरावट नहीं है, अभी तो मिड कैप केवल दो परसेंट गिरा है आज। वो दिन याद करिए जब mid, mid cap small cap का पाताल लोक से दर्शन हो गया था। ये तो अभी ऊपर से पेड़ के सबसे ऊपरी चोटी से मतलब गिरे हैं और नीचे वाले टहनी पे आके लटके हुए हैं, धरातल पे नहीं आए। वो दिन दूर नहीं है जब धरातल भी देखने को मिलेगा। दो हज़ार बीस से चौबीस के बीच में जितने छोटे-छोटे और खतरनाक रणबांकुरे आए हैं ना अरबपति बनने का ख्वाब लेकर के, उन लोगों के लिए शेयर बाजार नहीं है। अपने मूल कार्य को करते रहिए। जैसे यदि आप रोजगार सेवक हैं तो अपना काम देखिए, इंजीनियर हैं तो अपना मूल काम देखिए। यदि आप किसी कंपनी में कोई भी काम कर रहे हैं उस काम को करते रहिए। ऐसा ना हो कि आप उन सारे कार्यों को बंद करके शेयर बाजार में आनंद ले रहे हैं। ये आनंद लेने वाली जगह नहीं है। अच्छे अच्छे लोगों को बैंड बजा करके बाहर भेज देता है बा-, बाजार। ठीक है, शांति बनाइए, खा पी करके आराम करिए। दीपावली बहुत नज़दीक है, केवल आठ नौ दिन रह गया है। पटाखा वटाखा खरीद लीजिए, अन्यथा शायद वो भी आप लोग का भंग हो जाए। ठीक है, बाकी कथा प्रवचन तो चलता रहेगा।
और हर कथा के बाद क्या होता है जानते ही हैं, प्रसाद वितरण। प्रसाद वितरण के रूप में यही है कि निवेश कंटिन्यू रहेगा, प्रॉफिट बुकिंग बिल्कुल धमाकेदार करते रहिए, अच्छे शेयर में बने रहिए और पढ़ते रहिए और अपना मूल काम करते रहिए। डरिए और ये मत, यहाँ से निफ्टी 15-20 परसेंट गिर सकता है, क्षमता है तो बाजार में रुकिए, नहीं तो सब कुछ छोड़ छाड़ करके बाहर निकल गए, अब वही काम करिए जो आप कर रहे थे इसके पहले। धन्यवाद।